जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, कैसे हो आप सभी लोग। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, भारतीय डाक विभाग की तरफ से एक बहुत बड़ी खुशखबरी आप सभी लोग के लिए सामने निकल करके आ रही है। काफ़ी सारे बच्चे काफ़ी दिन से पूछ रहे थे कि सर ये बता दीजिए कि भारतीय डाक विभाग की नई भर्ती कब आएगी, ग्रुप सी के पोस्ट पे भर्ती कब आएगी, postman, मेल गार्ड और MTS के पोस्ट पे भर्ती कब आएगी। तो फाइनली दोस्तों, भारतीय डाक विभाग में ग्रुप सी के पोस्ट पे भर्ती आ गई है और आज से इसका ऑनलाइन आवेदन भी स्टार्ट होगा, यानी कि दस नवंबर से इसका ऑनलाइन आवेदन भी स्टार्ट हो गया है। और सबसे खास बात जानते हैं दोस्तों इस भर्ती की क्या है, इसमें आपका किसी प्रकार का कोई भी रिटन एग्जाम नहीं होगा। जी हां दोस्तों, आप लोग बिल्कुल सही सुन रहे हो, मेरिट बेस्ड सिलेक्शन होगा। अगर आप दसवीं पास हो, बारहवीं पास हो या फिर ग्रेजुएशन पास हो तो आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। कल ही इसका नोटिफिकेशन रिलीज किया गया था दोस्तों भारतीय डाक विभाग की तरफ से। यहाँ पे आप सभी लोग नोटिफिकेशन देख सकते हो। अगर इस नोटिफिकेशन को आप लोग डिटेल से पढ़ना चाहते हो तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर चले जाइएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से जाकर के आप लोग रीड कर सकते हो। कौन कौन से लोग फॉर्म को फिल कर सकते हैं, क्या एज सैलरी सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है, सारा बेसिक डिटेल मैं आपको बिल्कुल सरल भाषा में देने वाला हूं। बस वीडियो को आप लोग बिल्कुल अंत तक वॉच कीजिएगा। और चैनल पे अगर आप सभी लोग पहली बार या फिर नए हो ना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी प्रकार के गवर्नमेंट जॉब के मोर अपडेट के लिए। तो दोस्तों आइए बिना समय गवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। भारतीय डाक विभाग में ग्रुप सी की नई भर्ती आ गई है दोस्तों, जिसमें नंबर ऑफ टोटल पोस्ट की बात करेंगे ना तो अठारह सौ निन्यानवे पोस्ट पे ये भर्ती आई है। लेकिन दोस्तों देखिए, इस भर्ती में एक कंडीशन भी रखा गया है कि कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं, वो मैं आपको वीडियो के अंत में बताऊंगा, ठीक है ना। इसलिए वीडियो को आप लोग अंत तक जरूर वॉच कीजिएगा। अप्लाई डेट की अगर मैं बात करूंगा दोस्तों तो दस नवंबर यानी कि आज से डेट, आज की डेट से इसका ऑनलाइन आवेदन जो है वो स्टार्ट हो चुका है। और जो लास्ट डेट रखा गया है वो रखा गया है नौ दिसंबर दो हज़ार तेईस। कहने का मतलब यह है कि पूरा एक महीने का समय आपको दिया जाएगा ऑनलाइन आवेदन करने के लिए। तो आप लोग कोशिश कीजिएगा कि शुरुआत में ही फॉर्म को फिल कर दीजिएगा। अगर फॉर्म में किसी प्रकार की कोई गलती हो जाती है तो आपको 10 दिसंबर से लेकर के 14 दिसंबर तक करेक्शन का जो है विंडो ओपन होगा दोस्तों, इसमें आप लोग सुधार कर सकते हो, यानी कि करेक्शन भी कर सकते हो। अब सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों कि कौन कौन से पदों पर भर्ती आई है, यानी कि पदों के विवरण के बारे में। तो नंबर एक postman की अगर मैं बात करूंगा तो पाँच सौ पिचासी पदों पर यह भर्ती आई है, जिसमें क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ पास मांगा जा रहा है और साथ में आपके पास एल एम वी यानी कि लाइट मोटर व्हीकल का ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, तभी जाकर के आप ऑनलाइन आवेदन कर पाओगे। उसके अलावा दूसरी वैकेंसी की बात करेंगे तो MTS, जिसे हम लोग मल्टीटास्किंग स्टाफ के नाम से भी जानते हैं, इसमें अगर हम बात करेंगे तो पाँच सौ सत्तर पदों पे भर्ती आई है और सभी दसवीं पास के छात्र और छात्राएं यहां पे अप्लाई कर सकते हैं। एक चीज़ यहां पे मैं क्लियर कर देना चाहता हूं दोस्तों आप सभी लोग को कि ये जो भर्ती आई है ना, इसमें ऑल इंडिया के मेल और फीमेल यानी कि महिला और पुरुष दोनों के दोनों एप्लीकेबल है, अप्लाई कर सकते हैं। टोटल तेईस सर्कल में ये भर्ती आई है, ये जान करके चलिए। तो ये मत सोच लीजिएगा कि किसी एक स्टेट वालों के लिए है, ऑल इंडिया के मेल और फीमेल कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं।
आइए अब आगे बढ़ते हैं, नंबर तीन की बात करते हैं तो पोस्टल असिस्टेंट में भी इसमें भर्ती आई है दोस्तों। नंबर ऑफ टोटल सीट की बात करेंगे तो पोस्टल असिस्टेंट में पाँच सौ अंठानवे सीट पे भर्ती आई है और इसमें क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन मांगा जा रहा है। कहने का मतलब यह है कि अगर आप बीए किए हैं, बीएससी किए हैं या फिर बीकॉम पास हैं दोस्तों तो आप ऑनलाइन आवेदन यहाँ पे कर सकते हो और यहाँ पे आपका किसी प्रकार का कोई एग्जाम नहीं होगा, मेरिट बेस्ड सिलेक्शन होना है, ये जान करके चलिए। चौथे नंबर की अगर मैं बात करूंगा दोस्तों तो सॉर्टिंग असिस्टेंट के पोस्ट में भर्ती आई है जिसमें कि 143 पद है और इसमें भी क्वालिफिकेशन डिग्री मांगा जा रहा है, यानी कि बीए, बीएससी, बीकॉम वाले जो छात्र हैं यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और पांचवें नंबर की अगर मैं बात करूंगा तो मेल गार्ड के पदों पे भर्ती आई है। नंबर ऑफ टोटल पोस्ट की बात करूंगा तो मात्र तीन पदों पे यहाँ पे भर्ती आई है। क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ पास मांगा जा रहा है, सभी इंटर पास छात्र और छात्राएं यहाँ पे एप्लीकेबल हैं। देखिए आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूं दोस्तों कि ये जो भर्ती आई है ना वो भारतीय डाक विभाग की तरफ से स्पोर्ट पर्सन वालों के लिए आई है, यानी कि स्पोर्ट कोटा के तहत में ये भर्ती आई है। कहने का मतलब ये है कि अगर आपके पास स्पोर्ट में कोई भी सर्टिफिकेट हो, टोटल पैंसठ प्रकार के जो है वो स्पोर्ट्स इसमें दिखाए गए हैं नोटिफिकेशन में दोस्तों, अगर उनमें से आपके पास किसी भी प्रकार का कोई भी सर्टिफिकेट है तभी जा करके आप ऑनलाइन आवेदन कर पाओगे। वो मैं अभी आपको वीडियो में आगे बताऊँगा। देखिए दोस्तों अगर मैं भर्ती प्रक्रिया की अगर बात करूंगा तो gds की तरह इसमें भर्ती प्रक्रिया नहीं है, ये जान के चलिए। gds में क्या है कि सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसी है, लेकिन उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय का दर्जा नहीं मिलता है जो gds के अंतर्गत में कार्यरत है। लेकिन इसमें बेसिकली होगा क्या कि अगर इन पदों पर आपकी पोस्टिंग हो जाती है ना तो आपको केंद्र सरकार के कर्मचारी का दर्जा मिलेगा, उसी हिसाब से आपको सैलरी भी दी जाएगी और डीए, एचआर अलाउंस, महंगाई भत्ता वगैरह सब कुछ दिया जाएगा। सैलरी की अगर मैं बात करूंगा ना दोस्तों तो MTS के पोस्ट पर अगर आप चयनित होते हो तो जो शुरुआती सैलरी है वो अट्ठारह हज़ार से लेकर के छप्पन हज़ार रुपये तक सैलरी आपकी जाएगी। उसके अलावा अगर आप postman के पद पर चयनित होते हो तो जो शुरुआती सैलरी है वो आपकी इक्कीस हज़ार रहेगी और आगे सैलरी धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते ये जाएगी छिहत्तर हज़ार के आसपास, ठीक है ना। उसके अलावा अगर आप सॉर्टिंग असिस्टेंट या फिर पोस्टल असिस्टेंट के पद पर चयनित होते हो तो शुरुआती सैलरी आपका पच्चीस हज़ार रहेगा और ये आगे तक जाएगा बढ़ करके इक्यासी हज़ार रुपये तक ये सैलरी आपकी जाएगी। और कुल मिला के कहने वाली बात यह है कि इसमें सैलरी बहुत अच्छा खासा दिया जाएगा, साथ में महंगाई भत्ता वगैरह भी इसमें आपको मिलेगा। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा दोस्तों कि इसमें देखिए आप लोग अप्लाई जब करेंगे ना तो ये देख लीजिएगा कि आप किस क्षेत्र से अप्लाई कर रहे हो, यानी कि लोकल लैंग्वेज की जानकारी यहाँ पे बहुत ज़रूरी है दोस्तों। अगर आप हिंदी भाषी क्षेत्र से आते हो तो वहाँ अप्लाई कीजिएगा जहाँ पर लोकल लैंग्वेज आपके लैंग्वेज से मैच करती हो। अब जैसे बंगाल के लोग जो अप्लाई करेंगे उनको लोकल लैंग्वेज बंगाली आना चाहिए, गुजरात के लोग जो अप्लाई करेंगे उनको गुजराती आना चाहिए, बिहार के लोगों को भोजपुरी आना चाहिए या हिंदी आनी चाहिए, है ना। तो इस तरह लोकल लैंग्वेज की जानकारी आपके पास होना बेहद जरूरी है।
आइए अब आगे बढ़ते हैं, एज क्राइटेरिया के बारे में हम समझ लेते हैं दोस्तों। तो 18 साल से लेकर के 25 साल तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं और किसी किसी पोस्ट में 27 साल तक का एज क्राइटेरिया दिया गया है। 27 साल का जो एज क्राइटेरिया है वो MTS के पदों पे दिया गया है। बाकी 25 साल का जो एज क्राइटेरिया है postman, postal assistant, sorting assistant और मेल गार्ड के पद पे दिया गया है। रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा दोस्तों, यहाँ पे एज में छूट भी मिल रहा है। कितना छूट मिल रहा है तो ये देख लीजिए, ओबीसी के जो कैंडिडेट हैं उनको तीन साल और एससी एसटी के कैंडिडेट को यहाँ पे पाँच साल का छूट मिलेगा, ठीक है ना। तो वो चीज़ यहाँ पे भी दिया जा रहा है। क्वालिफिकेशन जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में ही बता दिया कि अगर आप दसवीं पास हो, बारहवीं पास हो या फिर ग्रेजुएशन पास है तो आप अप्लाई कर सकते हो। फॉर्म को फिल करने के लिए कितना पैसा देना पड़ेगा ये देख लीजिएगा। तो दोस्तों जिस प्रकार से gds में आप फॉर्म फिल करते हो उसमें जितना पैसा देना पड़ता है सेम उसी प्रकार से आपको इसमें भी पैसा देना पड़ेगा। बेसिकली यूआर, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के जो कैंडिडेट हैं उनको मात्र सौ रुपये देने पड़ेंगे। उसके अलावा एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को यहाँ पे कोई पैसा नहीं पड़ेगा, यानी कि वे लोग बिल्कुल निःशुल्क फॉर्म को फिल कर सकते हैं। No exam merit based selection होगा दोस्त। ऑल इंडिया के मेल हो या फिर फीमेल हो दोनों अप्लाई कर सकते हैं। सभी तेईस सर्कल में ये भर्ती आई है। अब हम बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा। उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों कि देखिए जब आप फॉर्म फिल करने जाएंगे ना तो उसमें बेसिकली होगा क्या दोस्तों कि सभी सब्जेक्ट के आप नंबर तो वहाँ पर डालेंगे ही या फिर ग्रेड्स पॉइंट होंगे तो वो फिल करेंगे। उसके अलावा स्पोर्ट्स कोटा में जो भी आपके ग्रेड मिले हो या फिर जितने नंबर मिले हो, आप जिस भी खेल से संबंधित हो उसका भी डेटा आपको जो है वहाँ पे फुलफिल करना पड़ेगा। ये जान करके आप लोग चलिए कौन कौन से गेम में सर्टिफिकेट आपके पास होगा तो आप अप्लाई कर सकते हो, वो भी मैं अभी आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। भर्ती प्रक्रिया के बारे में जानेंगे तो इसमें किसी प्रकार का कोई एग्जाम नहीं होगा, मेरिट बेस्ड सिलेक्शन होगा, दस्तावेज सत्यापन यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद आपका मेडिकल होगा अंत में। अब ये चीज़ जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है, ये कंडीशन है और इस कंडीशन को आप लोग फुलफिल करते हो तभी जाकर के आप ऑनलाइन आवेदन कर पाओगे। स्पोर्ट्स कोटा में कोई सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है दोस्तों। यहाँ पे टोटल नोटिफिकेशन में पैंसठ प्रकार के गेम दिए गए हैं जिसमें कि फुटबॉल, कबड्डी, क्रिकेट, हॉकी, योगासन, जूडो, बैडमिंटन, टेनिस, इस प्रकार से और भी कई सारे जो हैं स्पोर्ट्स गेम है दोस्तों। पैंसठ प्रकार के गेम है। इसमें अगर आपके पास सर्टिफिकेट है तभी जाकर के आप ऑनलाइन आवेदन कर पाओगे। अगर आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है दोस्तों तो फिर आप ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पाओगे, ठीक है ना। यहाँ पे मैं क्लियर कट बता देना चाहता हूँ, कोई यहाँ पे झूठ झपाट की कोई भी खबर नहीं देना चाहता हूं, ठीक है। तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था। भारतीय डाक विभाग में ग्रुप सी के पोस्ट पे ये नई भर्ती आई है जिसमें अलग अलग पदों पे ये भर्ती आ गई है। आप लोग के लिए एक बहुत अच्छा सुनहरा मौका है, आप लोग जरूर ऑनलाइन आवेदन कीजिएगा। और एक ही रिक्वेस्ट करना चाहता हूं आप सभी लोगों से दोस्तों कि देखिए चैनल पे अगर आप सभी लोग पहली बार या फिर नए हो ना तो प्लीज़ यार चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दिया कीजिए, क्योंकि इतनी सारी मेहनत मैं केवल आपके लिए करता हूँ। तो आपका भी एक फ़र्ज बनता है कि चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और हो सके तो आ, इस वीडियो को आप लोग अपने फ्रेंड सर्कल में भी शेयर कीजिएगा। बाकी आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जरूर जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहाँ पे मैं नोटिफिकेशन को भी डाल दूंगा। बाकी फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।